Hola, muy buenas, ¿cómo estáis? I hope आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चैप्टर नंबर 27, ठीक है। ये मेरे एक व्यूअर ने कहा था कि उसे वेट है कि मैं ये चैप्टर जल्दी से जल्दी लेके आऊँ जिसमें donde, cuando ये सब चीज़ें बताई जाएँ, ठीक है। तो क्या होती हैं ये सब चीज़ें? इंटरोगाटिवोस, इंटरोगेशंस, ठीक है। जैसे हम पूछते हैं क्वेश्चन तो उसके लिए ऑब्वियसली कुछ वर्ड्स चाहिए होते हैं, जैसे कि क्यों, कैसे, कब, राइट। तो वही है ये वर्ड्स। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करना मत भूलिए, चैप्टर को Like करना मत भूलिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और इसी तरह से मुझे आगे भी देखते रहिए मेरे चैप्टर्स को और Like करते रहिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ, देखते हैं क्या है ये इंटरोगाटिवोस। ऑल राइट, के व्हाट, क्या, ठीक है। के मीन्स क्या। Como, how, como, how, how means कैसे, como कैसे, हाउ। क्वांतो या क्वांता, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन द ऑब्जेक्ट जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो मेल है या फीमेल, राइट। क्वांतो, क्वांता, मेल क्वांतो और फीमेल क्वांता। और सिंगुलर है या प्लूरल तो ऑब्वियसली मेल में प्लूरल क्वांतोस और फीमेल में क्वांतास, ठीक है। और इसका इंग्लिश में जो ट्रांसलेशन हो रहा है वो हो सकता है हाउ मच या हाउ मैनी, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन द ऑब्जेक्ट या फिर डिपेंडिंग ऑन द नाउन की अगर वो काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है, ठीक है। तो काउंटेबल है तो मैनी और अनकाउंटेबल है तो मच, राइट। तो क्वांतो, क्वांता, क्वांतोस, क्वांतास मीन्स कितने, कितने, ठीक है, कितना या कितने, ठीक है। और donde, वेयर, donde, वेयर, कहाँ। क्वाल या क्वालेस, क्वाल या क्वालेस होता है विच, कौन सा, कौन सा वाला, जिसे हम कहते हैं ना कौन सा वाला या कौन से वाले। तो इसमें जेंडर नहीं है, मतलब मेल फीमेल नहीं है, बट सिंगुलर प्लूरल है, ठीक है। क्वाल ओ क्वालेस, विच, या फिर हम कहते हैं विच वन। क्वांदो, कब, व्हेन, क्वांदो कब, व्हेन। किएन ओ किएनेस, ठीक है, कौन, ठीक है, हु और किएनेस, मतलब आगे देखेंगे हम लाइंस में कि कैसे बन सकता है। कौन किएन, किसके साथ, ठीक है, ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, किसके साथ। किएन होता है कौन और किसके साथ, ठीक है। काफ़ी मिलते जुलते हैं बट सिमिलर हैं, काफ़ी जगह पे सेम यूज़ होते हैं, बट जब ये प्रेपोजिशन साथ में लग जाती है तो मीनिंग चेंज हो जाता है इस क्वेश्चन का, ठीक है। किएन मीन्स कौन और कौन किएन मीन्स किसके साथ, ठीक है। कौन मीन्स साथ और किसके।
Por qué, why, ठीक है, por qué। अब देखिए ये दो अलग अलग वर्ड्स, ठीक है, बीच में गैप है, और अगर यही वर्ड को हम बिना स्पेस के, बिना गैप के लिख देंगे इकट्ठा ही por qué, तो ये बन जाएगा बिकॉज। और क्योंकि ये अलग अलग है, पोर और के अलग, तो ये होता है वाई, ठीक है, क्यों, वाई। और अगर इसी वर्ड को हम इकट्ठा कर देंगे, एज I said कि बिना स्पेस के, बिना स्पेस के लिखेंगे, अगर पोर के साथ में इकट्ठा लिखेंगे तो वो इसी का आंसर बन जाएगा बिकॉज, क्योंकि, ठीक है। तो देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। ओके, यहाँ है que es una provincia। Provincia होता है जिला टाइप, ठीक है, जैसे कि किसी भी आसपास के छोटे मोटे गांव में डिस्ट्रिक्ट, जैसे कहते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ये शहर है, ठीक है, तो डिस्ट्रिक्ट होता है एक तरह से। तो वो पूछ रहे हैं कि, मतलब हम पूछ सकते हैं कि que es, que es una provincia। कई लोगों को यहाँ पे आके काफ़ी फॉर्म्स वगैरह भरने पड़ते हैं और वो पूछते हैं आपकी प्रोविंसिया कौन सी है, तो हम कहते हैं provincia que es, que es una provincia, क्या है प्रोविंसिया, ठीक है। Cómo está tu madre, how is your mother, कैसी है आपकी मम्मा, ठीक है, हाउ मीन्स कैसी है आपकी मॉम, कैसी है आपकी मम्मा। Cuánto cuesta el pan, okay, how much is the bread, how much मतलब उसकी प्राइस पूछ रहा है, ठीक है। Cuánto cuesta, cuesta means जब हम प्राइस पूछते हैं। अब अगर यहाँ पे मैं क्वेस्ता की जगह लिख दूंगी, सॉरी एल पान की जगह लिख दूंगी ला पिज्ज़ा, तो क्या बन जाएगा, क्वांता क्वेस्ता, नहीं <laughs> जो क्वेस्ता है मेन सेंटेंस ये है, ठीक है, तो क्वांतो क्वेस्ता ही रहेगा। इसी तरह से पूछा जाता है किसी चीज़ का प्राइस, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट पे डिपेंड नहीं होगा कि हम अगर ला पिज्ज़ा है तो हम क्वांता कर देंगे, नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है, क्वांतो ही रहेगा। क्वांता लगेगा जब हम कहेंगे क्वांता खेनते, ठीक है, क्वांता खेनते मतलब कितने लोग, ठीक है। क्वांता खेनते viene hoy, कितने लोग आ रहे हैं आज, क्वांता खेनते, ठीक है। खेनते जो है ये भी ला में ही काउंट होता है। अनदर वर्ड जो कि ए पे नहीं ख़त्म होता बट फेमिनिनो है, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। तो क्वांता खेनते viene hoy मतलब आज कितने लोग आ रहे हैं, ठीक है, तो उसमें काउंट होगा क्वांता और खेनते। ओके, क्वांतोस libros, how many books, ठीक है। ओके, मैंने कहा था कि काउंटेबल और अनकाउंटेबल में तो bread is obviously countable, but यहाँ पे जो जब प्राइस के लिए पूछा जाता है तो इसी तरह से पूछा जाता है, how much means cuánto cuesta, ठीक है, how much cuánto cuesta।
Okay, ¿cuántos libros hay en el estante? How many books are there on the shelf? ठीक है, कितनी बुक्स हैं शेल्फ के ऊपर, शेल्फ पे। तो cuántos libros, ठीक है। ¿Dónde está la parada de autobús? Where, कहाँ, कहाँ है बस स्टैंड या बस स्टॉप जो भी आप कहते हैं, ठीक है, बस का, बस का, autobús का parada। तो ¿dónde está la parada de autobús? ¿Cuál es tu casa? ¿Cuál, कौन सा, मतलब कितने सारे घर हैं और उसमें से हम पूछ रहे हैं इसमें से आपका घर कौन सा है, ठीक है ना, कौन सा है आपका घर। तो cuál es tu casa, which is your house, which one, ठीक है। इधर इंग्लिश में obviously which one is your house आएगा, बट इधर cuál uno नहीं आएगा, ठीक है। ¿Cuáles son los requisitos? Which are the requirements, ठीक है, रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, तो ऑब्वियसली बहुत सारी होती हैं, इसलिए cuáles, cuáles son los requisitos, requirements means requisitos. ¿Cuándo viene el tren? तो ट्रेन कब आ रही है, ठीक है, cuándo मीन्स कब, viene मीन्स आ रही है, ट्रेन, el tren. ¿Quién es el director? ¿Quién es el director? कौन है प्रिंसिपल? प्रिंसिपल को डायरेक्टर कहते हैं, ठीक है, डायरेक्टर को भी कहते हैं बट प्रिंसिपल को भी डायरेक्टर कहते हैं, ठीक है। तो quién es el director, कौन है डायरेक्टर। ¿Quiénes son estos chicos? कौन है ये, अ, लड़के, कौन है, who are these guys, ठीक है। quiénes, क्योंकि बहुत सारे लड़के हैं इसलिए quiénes son estos chicos. Con quién estás ahora, ठीक है, अभी मतलब ahora मीन्स अभी, राइट नाउ, अभी आप किसके साथ हो या अभी तुम किसके साथ हो। Con quién, किसके साथ हो अभी तुम, ahora mismo, ठीक है, ahora, राइट नाउ। ¿Por qué no coméis? अब coméis जो है ये, अ, comer वाली वर्ब है, ठीक है, मतलब खाना खाना, तो ईट, ठीक है, ईट वाली वर्ब है, तो ये लगेगी ऑब्वियसली, जैसे कि मैंने बताया था कि इसका सेम ही पैटर्न है जो रेगुलर वर्ब में आ रही है, तो coméis लगेगी vosotros के लिए, ठीक है। तो por qué no coméis मतलब वो उनसे पूछिए कि आप खाना क्यों नहीं खा रहे हो आप सब, ठीक है, आप सब खाना क्यों नहीं खा रहे हो या तुम सब खाना क्यों नहीं खा रहे हो, why don't you eat. तो por qué, और इसी का अगर हम आंसर देखेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा, कई बार ये इकट्ठा लिखा होता है, वो गलत नहीं है, ये भी गलत नहीं है, ये क्वेश्चन है वो इसका आंसर है, because we don't have, um, कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, कि हमें नहीं खाना या हमें भूख नहीं है, no tenemos ganas, ठीक है, porque no tenemos ganas, we are not hungry, because we are not hungry, या कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो porque स्पेस के साथ क्वेश्चन और porque without space answer because, ठीक है। तो यहीं तक था मेरा ये चैप्टर। आई होप आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और Comment ज़रूर कीजिए। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Hasta luego, adiós.